हेलो स्टूडेंट्स तो आज हम एम क्लासेस में सेवन क्लास के पाठ ग्यारह का अभ्यास कार्य कंप्लीट करेंगे। पाठ ग्यारह का अनुवाद हम कर चुके हैं। पहला प्रश्न है, प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत, यानी कि प्रश्नों के उत्तर वन वर्ड में आपको देने हैं। वृक्षे का प्रतिवसति स्म, वृक्ष पर कौन रहती थी? तो उत्तर है चटका। अगला प्रश्न है, वृक्षस्य अधः कः आगतः? प्रमत्तः गज। वृक्ष के नीचे एक मतवाला हाथी आया था। गज केन शाखाम त्रोटयत, किसके द्वारा उसने टहनी को तोड़ा? शुंडेन। काष्ठकूट चटकाम कस्याम समीपम औनयत, जो कटफोड़ा था वो चिड़िया को कहाँ ले गया? मक्षिकाया, यानी कि मक्षी के समीप ले गया। मक्षिकाया मित्रम कह आसीत, और मक्खी का मित्र कौन था? मंडूकः। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, रेखांकित पदानि आधृत्य, यानी कि जो अंडरलाइन वर्ड थे उनको चेंज करके प्रश्नवाचक शब्द लगा के इनको प्रश्न निर्माण करना था। जैसे कालेन चटकाया संतति जाता, तो चटकाया को हटाकर ये अंडरलाइन वर्ड है और इसके स्थान पे प्रश्नवाचक चिन्ह अगर हम लगाएंगे तो लगेगा कस्याह, और पूर्ण विराम विराम के स्थान पे लगाएंगे <clears throat> प्रश्नवाचक चिन्ह, तो ये बन जाएगा एक प्रश्न। इस प्रकार से सारे क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं जो कि प्रश्न निर्माण का हम हर चैप्टर में कंप्लीट करते हैं। तो बनेगा कालेन कस्याह संतति जाता, समय के अनुसार किसकी संतान हुई? तो चिड़िया की संतान हुई थी। अगला है चटकाया नीडम भुवि अपतत, चटकाया किम भूमि अपतत, यानी कि इसमें नीडम हटाना है और प्रश्न बन जाएगा कि किम भूमि अपतत, क्या गिरा था भूमि पर। इस प्रकार से अगला देखेंगे हम, गजस्य वधे नैव वधे नैव मम दुखम अपसरेत, जो हाथी है उसके वध के द्वारा ही मेरा दुख जाएगा। अब वधे नैव है, ये वधे नैव वो है, यहाँ पे म नहीं है। गज, ग, हाथी के वध के द्वारा ही मेरा दुख जाएगा, तो गजस्य के स्थान पे आ जाएगा कस्य वधे वधे नैव। काष्ठकूट चंचवा गजस्य नयने स्फोट स्फोटिष्यन्ति, यानी कि किसके स्थान पे हम लगाएंगे, चंचवा को हम हटा देंगे, केन गजस्य, किसके द्वारा हाथी की आंखों को फोड़ा गया। इस प्रकार से प्रश्न निर्माण हमको कंप्लीट करने हैं।
अब है अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीन। मंजुषात क्रियापदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। जो आपको बॉक्स में दिए गए हैं शब्द, उनसे रिक्त स्थानों को पूर्ण करना है, जैसे करिष्यामि, गमिष्यति, अनयत, पतिष्यति आदि। पहला है काष्ठकूट चंचवा गजस्य नयने स्फो स्फोटश स्फोटष्यन्ति, यानी कि जो पहला वाला आपका शब्द था, ये पहले फिलअप में सबसे पहला ये प्रयोग हुआ है पहले फिलअप में। तो ये है हमारा रिक्त स्थान का पहला उत्तर। अब है मार्गे स्थित अहम अपि शब्दम करिष्यामि, तो नंबर टू पे क्या आ जाएगा, करिष्यामि यहाँ पे। तीसरा है उसको देखेंगे, तृषार्त गज जलाशयं गमिष्यति, गज गर्ते पतिष्यति, काष्ठकूटः तां मक्षिकाया समीपम् अनयत्, गजः शुण्डेन वृक्षाया त्रोटयति। तो इस प्रकार जो हमें यहाँ दिए गए थे, जैसे कि हमने त्रोटयति का प्रयोग किया, समीपम का प्रयोग किया और गर्ते का, पतिष्यति का, इन शब्दों का प्रयोग करके हमने इन रिक्त स्थानों को पूर्ण किया। तो जहाँ सबके नीचे अंडरलाइन नहीं किया है तो आप बुक से मैच करके उसको कंप्लीट कर सकते हैं, अंडरलाइन आप कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, प्रश्न नाम उत्तराणि एक वाक्येन लिखत। पहले हमने वन वर्ड में लिखा था, अब हम उसको पूरे सेंटेंस में उत्तर देंगे। पहला प्रश्न है चटकाया विलापम श्रुत्वा काष्ठकूट ताम किम अपृच्छत। चिड़िया का विलाप सुन के काष्ठकूट ने उससे क्या पूछा था? चटकाया विलापम श्रुत्वा काष्ठकूट ताम दुखेन अपृच्छत भद्रे किमर्थम विलपसि। चटकाया काष्ठकूटस्य च वार्तां श्रुत्वा मक्षिका किम अवदत्। उसने क्या उत्तर दिया था? चिड़िया ने उसकी बात को सुनकर उत्तर दिया था, चटकाया काष्ठकूटस्य च वार्तां श्रुत्वा मक्षिका अवदत् ममापि मित्रं मण्डूक मेघनाद अस्ति शीघ्रं तमुपेत्य यथोचितं करिष्यामि। यानी कि चिड़िया और काष्ठकूट की बात सुन के मक्खी ने ये उत्तर दिया था कि मेरा एक और मेंढक मित्र है, उसके पास चलो, जो वो कहेगा वही हम करेंगे। ग है मेघनादः मक्षिकां किम अवदत्। उत्तर है मेघनादः मक्षिकाम अवदत् यत् यथा अहं कथिष्यामि तथा कुरुतम। जैसा मैं कहता हूँ वैसा करो, ऐसा मेघनाथ ने कहा था। चटका काष्ठकूटम किम अवदत्। और चिड़िया ने काष्ठकूट से क्या कहा था? उसने कहा था चटका काष्ठकूटम अवदत् य य दुष् दुष्टनैकम गजेन मम संतति नाशयिता तस्य गजस्य वधै वधेनैव मम दुखम अपसरेत। जिस दुष्ट हाथी ने मेरे संतान का नाश किया है, मेरे अंडों का नाश किया है, उसके वध के द्वारा ही मेरा दुख दूर होगा। पांचवा प्रश्न है, उदाहरणम अनुसृत्य रिक्त स्थानानि पूरयत। एक उदाहरण को देख के रिक्त स्थानों को पूरा करना है। तो पहले क भाग में पुरुष, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, यानी कि हम इसमें लकार के अकॉर्डिंग पुरुष बताएँगे और तीनों वचनों में उसको कंप्लीट करेंगे। यथा का मतलब होता है जैसे, जैसे यहाँ उदाहरण में दिया हुआ है प्रथम पुरुष, पुरुष के नीचे पुरुष आ गया, एक वचन में पठिष्यति, द्विवचन में पठिष्यत, बहुवचन में पठिष्यन्ति। ठीक इसी प्रकार से हमें अगला रूप बनाना है, वो किसका है? पतिष्यति, पत, इसी का हमने दूसरा बना, किसमें बनाना है? ठीक इसी प्रकार से हमें एक उदाहरण दिया गया है, तो उस उदाहरण का हम कंप्लीट करेंगे यहाँ पे कैसे। मार मरिष्यति, मरिष्यत, मरिष्यन्ति। ख भाग है गमिष्यसि, गमिष्यथ, गमिष्यत। उसका मध्यम पुरुष में एक और उदाहरण होगा धाविष्यसि, धाविष्यथ, धाविष्यत, क्रीडिष्यसि, क्रीडिष्यथ, क्रीडिष्यत। ठीक इसी प्रकार से एक और उदाहरण मिला, लेखिष्यामि, लेखिष्याव, लेखिष्याम, हसिष्यामि, हसिष्याव, हसिष्याम, द्रक्ष्यामि, द्रक्ष्याव, द्रक्ष्याम। तो ग भाग में उत्तम पुरुष का और ख भाग में मध्यम पुरुष का और क भाग में प्रथम पुरुष का, यानी कि तीनों पुरुषों का तीनों वचनों में हमें ये उत्तर कंप्लीट करना था, जो कि हमने कंप्लीट कर लिया। इसके दो पंक्तियां और हैं जो यहाँ लास्ट वाले की यहाँ है। हसिष्यामि, हसिष्याव, हसिष्याम ये हम कर चुके हैं। दृक्ष्यामि, दृक्ष्याव, दृक्ष्याम ये भी हम कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उदाहरणम अनुसारम स्म शब्दम योजयित्वा भूतकालिक क्रिया रचयत। तो स्टूडेंट आपको पता होगा कि जो भूतकाल में क्रिया, भूतकाल का लकार होता है वो होता है लोट लकार, सॉरी लंग लकार, और लंग लकार में अ जुड़ जाता है धातु के आगे तो वो भूतकाल में बदल जाता है। जैसे वसति शब्द है तो वसति के आगे अगर हम अ जोड़ देंगे और त लगा देंगे तो बन जाएगा अवसत। वसति का मतलब है वास करता है या रहता है, लेकिन जब हम इसे भूतकाल में बताना चाहते हैं कि रहता था तो हम बोलेंगे अवसत, जैसे यहाँ लिखा हुआ है।
लेकिन यहाँ पे एक और आपको तरीका बताया गया है, भूतकालिक क्रिया यानी कि स्म, ये आधा स होगा और म, स्म लगाकर आप क्या कर सकते हो, वसति एज इट इज रहेगा वर्तमान में और उसके आगे आप स्म लगा देंगे तो ये भूतकाल की क्रिया कहलाएगी। जैसे यहाँ पे अवसत का मतलब है कि रहता था, तो अगर हम यहाँ पे बोलते हैं वसति स्म तो इसका मतलब भी होगा रहता था। हम बिना लंग लकार के प्रयोग किए स्म लगा के भी हम इसे भूतकाल में बदल सकते हैं वर्तमान की क्रिया को। जैसे एक और उदाहरण है, अपठत पठति स्म, अत्रोटयत त्रोटयति स्म, तोड़ा और इसका मतलब भी है तोड़ा, बस इसमें क्या है स्म लगा दिया। तो इस प्रकार से भूतकालिक क्रिया का प्रयोग करना है। कुछ और उदाहरण है, जैसे अपतत पतति स्म, अपृच्छत पृच्छति स्म, अवदत वदति स्म, अनयत नयति स्म। लास्ट प्रश्न है सातवां, कोष्ठकात उचितम पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। आपको हर प्रश्न के साथ यहाँ ब्रैकेट में कुछ शब्द दिए गए हैं, जैसे क में देखेंगे एकम एका एकः, तो सही वाला आपको उत्तर में लिखना है, जो कि यहाँ पे आपको लिख कर दिखाया गया है। डायरेक्ट उत्तर मैंने दे रखे हैं, मोस्टली मैं सॉल्व करके ही क्वेश्चन के आंसर्स देती हूँ। तो पहला है एका बालिका मधुरम गायती, तो यहाँ हमने उत्तर में कौन सा प्रयोग कर लिया है, एका। चत्वारि कृषिका कृषि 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 कर्माणि कुर्वन्ति, तो यहाँ पे चत्वारः नहीं आया, चतस्त्रः नहीं आया, चत्वारि, क्योंकि जो था क्या यहाँ पे क्वेश्चन क्या था, कृष कृषकाः कृषि कर्माणि कुर्वन्ति, तो चत्वारि चार कृषि हैं वो क्या कर रहे हैं, कृषि के काम को कर रहे हैं। अगर हम चतस्त्र करेंगे तो वो स्त्रीलिंग में चला जाएगा, अगर हम चत्वारः करेंगे तो वो किसमें आ जाएगा, एक वचन में आ जाएगा, लेकिन जब हम चत्वारि प्रयोग करेंगे तो बहुवचन में दिखाना है। इसी प्रकार से अब हम अगला देखेंगे, तानी पत्राणि सुंदराणि संति। यहाँ पे संति से ही पता चल रहा है कि पत्राणि बहुवचन है तो तानी आ जाएगा उत्तर में। धेनव दुग्धम ददाति, तो उत्तर में आ जाएगा ददाति। ऐसे ही अपठम अपठन अपठाम में से हमने अपठाम लिया था क्योंकि वयम के साथ आएगा अपठाम। तो इस प्रकार से ये इस पाठ के उत्तर थे, यानी कि अभ्यास कार्य हमने कंप्लीट कर लिया।
कौन से चैप्टर का हमने कंप्लीट किया है अभ्यास कार्य? पाठ ग्यारह का अभ्यास कार्य कंप्लीट कर लिया है। तो स्टूडेंट, आज की क्लास में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए नए चैप्टर के साथ। पाठ बारह कंप्लीट करेंगे हम और उसका अनुवाद कंप्लीट करेंगे। तब तक के लिए आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।